हेलो दोस्तों, I welcome you on this tutorial video. और आज इस वीडियो में मैं आपको ellipse के लिए जो उसका director circle जो होता है उसकी इक्वेशन का कंप्लीट Derivation समझाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हम एक ellipse कंसिडर कर लेते हैं सबसे पहले। सो, यहाँ ellipse मैंने कंसिडर कर लिया और यहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल ellipse को कंसिडर करा है। इक्वेशन जो होगी ellipse की वो होगी x square by a square plus y square by b square equals to one. अब सबसे पहले आ, हमारा काम ये होगा कि ये director circle ये क्या होता है ये इसको थोड़ा सा समझ ले। तो यदि हम इस ellipse पर कोई दो पॉइंट से tangent बनाए और वो दोनों ही tangent आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाती है, तो दोनों ही tangent के पॉइंट ऑफ intersection से जो लोकस बनता है वो कहलाता है director circle उस ellipse का। तो यहाँ पर दो टेंजेंट्स मैंने बना दी, tangent T1 और T2, और आप देख सकते हैं कि दोनों के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री है। अब ellipse की ये जो साइड है वो है A, ये वाली साइड है B। अभी हमें पता नहीं है कि वो जो Circle है वो कैसा बनेगा, तो उसको हम एंड प्रोसेस पर छोड़ते हैं। एंड में जो रिजल्ट आएगा उससे हम कंक्लूजन ड्रॉ करके देखेंगे। तो इन दोनों ही टेंजेंट्स का जो पॉइंट ऑफ intersection है उसको हमें कोऑर्डिनेट्स दे देते हैं। तो कोऑर्डिनेट हो गए h कॉमा k, उसी का हमें लोकस निकालना है। तो पॉइंट हमने दे दिया दोनों के पॉइंट ऑफ intersection का, जो कि है h कॉमा k। और एक लाइन कंसिडर कर लेते हैं y equals to m x plus c, और ये लाइन अगर इस ellipse के लिए tangent है तो जो कांस्टेंट है ना c, इसकी वैल्यू बराबर होनी चाहिए plus minus under root of b square plus a square m square के बराबर। मतलब जो tangent की इक्वेशन है वो होगी y equals to m x। आप दो टेंजेंट्स बन सकती है प्लस बी और माइनस बी, क्योंकि c की दो वैल्यू हमारे पास मिली है, तो हम एक, कोई सी भी एक वैल्यू लेकर चल सकते हैं। तो ये भी tangent की इक्वेशन हो जाएगी y equals to m x plus under root of b square plus a square into m square. अब ये जो पॉइंट है ना h कॉमा k, ये इस tangent पर लाई करने वाला पॉइंट है, तो इसको हम सब्स्टिट्यूट करके कंडीशन निकालेंगे। इस पॉइंट h कॉमा k को हम यहाँ पर पुट कर दें। So k equals to m h plus under root of b square plus a square m square. अभी हम बिल्कुल भी ये डिस्कस नहीं कर रहे कि जो Circle है वो कैसा बनेगा। अगर इक्वेशन में हमारे फाइनली आ गया कि वो Circle है तो हम आ, उसको देख सकते हैं कि उसका जो रेडियस है वो क्या होगा, इससे बड़ा होगा, कितना बड़ा होगा, ये हम देख सकते हैं। तो इस लोकस को जस्ट हमें सॉल्व करना है और इक्वेशन आ जाएगी। तो हम इसे थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। इसे ऐसा लिख सकते हैं k minus m h equals to under root of b square plus a square m square, और दोनों ही साइड हम स्क्वायर कर दें, सो हमें मिलेगा k माइनस एम एच का square equals to b square plus a square m square, और यहाँ हम एक्सपांड कर दें तो k square plus m square h square minus twice m k h equals to b square plus a square m square. सभी को हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले आए तो हमें एक m के फॉर्म में क्वाड्रेटिक मिल जाएगी। सो एम स्क्वायर और यहाँ पर हमें मिलेगा h square minus a square minus twice m k h और लास्ट में हमें मिलेगा k square minus b square. अब इस इक्वेशन को हम h square minus a square से डिवाइड कर दें, so m square minus twice m k h by h square minus a square plus k square minus b square upon h square minus a square equals to zero. अब ये जो क्वाड्रेटिक है ना वो किसमें है, m में है। देखिए अब ये दोनों जो टेंजेंट से ये अगर परपेंडिकुलर है तो इनके जो स्लोप से उसका जो प्रोडक्ट है वो बराबर होना चाहिए माइनस वन के, और ये m में ही क्वाड्रेटिक मिली है तो यहाँ से हम प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकाल सकते हैं। ये बीच वाली क्वांटिटी रिप्रेजेंट करती है m का जो कोफिशिएंट है वो रिप्रेजेंट करता है सम ऑफ रूट्स को, और ये जो कांस्टेंट वाली क्वांटिटी है वो रिप्रेजेंट करती है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को। तो इस इक्वेशन से हम m1 into m2 equals to minus one, क्योंकि ये दोनों टेंजेंट्स परपेंडिकुलर है तो परपेंडिकुलर की कंडीशन ही हमें यूज करना सबसे बेटर रहेगा। दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर और m1 m2 की वैल्यू यहाँ पर इसके बराबर हो जाएगी, और ऐसा हम तभी कर सकते हैं जब m स्क्वायर का कोफिशिएंट वन हो, ठीक है। अदरवाइज आपको जो जनरल फॉर्म होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का उसका यूज करना पड़ेगा, ओके। पर m स्क्वायर का कोफिशिएंट अगर वन है, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कोई जो भी जिस वेरिएबल में क्वाड्रेटिक है उसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, जैसे जनरल एक्स में क्वाड्रेटिक होती है इसलिए बार बार एक्स स्क्वायर निकल रहा है, यहाँ एम में क्वाड्रेटिक है तो जो एम स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है तो जो लास्ट वाली टर्म है वो होगी प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है। तो m one m two equals to minus one, ये हमारे परपेंडिकुलर की कंडीशन, और यहाँ से एम वन एम टू इसकी वैल्यू आई है k square minus b square upon h square minus a square के बराबर। दोनों को इक्वेट कर दे तो हमें मिलेगा k square minus b square upon h square minus a square equals to minus one, और यहाँ से हमें मिलेगा k square minus b square equals to minus h square plus a square, और थोड़ा सा अरेंज कर ले तो हमें मिलेगा h square plus k square equals to a square plus b square, और ये हमें मिल गई एक Circle की इक्वेशन। ठीक है, h और k को हम x और y से रिप्रेजेंट कर दे, रिप्लेस कर दे तो ये पूरा इक्वेशन आ गया x square plus y square equals to a square plus b square. और ये बिल्कुल एक Circle की इक्वेशन है जो कि आ, ऐसा Circle है जिसका सेंटर जो है वो origin है और जो रेडियस है वो बराबर है under root of a square plus b square के। अब देखिए ये ए है और ये है बी, तो ये हम मिलाएं तो ये बराबर हो जाएगा under root of a square plus b square की। इतनी लेंथ की रेडियस का Circle बनेगा और डेफिनेटली वो ए से तो बड़ा ही होगा। ठीक है, तो ए से बड़ा हम मान लेते हैं ऐसा, और मैं बना के बता देता हूं, वो Circle कुछ ऐसा बनेगा जो ellipse है उससे बड़ा बनेगा। ठीक है, मतलब ellipse की जो मेजर एक्सिस है उससे भी बड़ा बनेगा। ओके, सो ये पूरा Derivation था equation of director circle of ellipse के बारे में। And I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.